मोटरसाइकिल पर लंबी दूरी तय करने वालों के लिए आज मेरे पास एक बड़ी ही कमाल की खबर है, जहां BMW मोटराड ने ग्लोबल लेवल पर अपनी नई generation adventure touring range R 1300 GS के नए जनरेशन वेरिएंट को लॉन्च कर दिया है। वहीं खबरों की माने तो कंपनी इस बाइक को अगले साल भारत में लॉन्च कर सकती है, जिसमें एक नया डिजाइन और इंजन दिया गया है। साथ ही इसके वजन में भी कटौती की गई है। बात करूं BMW R 1300 GS के डिजाइन की, तो इसके डिजाइन में एक नया एक्स शेप LED हेडलाइट्स दिए गए हैं, जिससे ये डिजाइन के मामले में इसके पहले वाले मॉडल की तुलना में ज्यादा मॉडर्न और कॉम्पैक्ट नजर आती है, जबकि वजन के मामले में ये पहली वाली के मुकाबले लगभग 12 किलो हल्की हो चुकी है, जहां अब इसका वजन घटकर हो चुका है दो सौ सैंतीस किलो। खबरों की माने तो इसको एक बिल्कुल नया एल्यूमिनियम फ्यूल टैंक दिया गया है, जिसमें ग्राहक 19 लीटर तक फ्यूल भर सकते हैं। हालांकि हाल फिलहाल मिलने वाली जीएसए के मुकाबले इसमें एक लीटर फ्यूल कम आता है। अब बात करते हैं BMW R 1300 GS के इंजन की, तो इस बाइक में मिलता है 1300 सीसी बॉक्सर ट्विन पेट्रोल इंजन, जो 7750 आरपीएम पर 145 बीएचपी की मैक्सिमम पावर और 6500 आरपीएम पर एक सौ उनचास एनएम का पीक टॉर्क जनरेट करता है। वहीं ये इंजन इस सीरीज में दिया गया अब तक का सबसे पावरफुल इंजन है, जिससे पावर में 11 एचपी और टॉर्क में 6 एनएम की बढ़ोतरी हुई है। साथ ही इसमें मिलता है 6 स्पीड गियरबॉक्स, जो इंजन के नीचे प्लेस किया गया है, जिसकी वजह से इंजन की पैकेजिंग ज्यादा कॉम्पैक्ट हो चुकी है। अब बात करते हैं BMW R 1300 GS के लुक की, तो इस एडवेंचर टूरर बाइक को स्टील से बने एक नए शीट मेटल शेल से मेन फ्रेम का प्रयोग किया गया है, जो पिछले मॉडल की तुलना में बाइक को ज्यादा मजबूती देता है, जबकि इसके रियर फ्रेम को पहले वाले ट्यूबलर स्टील स्ट्रक्चर को अब डाई कास्ट एल्यूमिनियम से बदल दिया गया है। इसके अलावा बाइक को अब नए इलेक्ट्रॉनिक डायनामिक सस्पेंशन एडजस्टमेंट दिए गए हैं, जो सिलेक्टेड राइडिंग मोड और राइडिंग पोजीशन के अनुसार स्प्रिंग रेट के साथ फ्रंट और रियर डैम्पिंग के डायनामिक एडजस्टमेंट करता है। वहीं स्प्रिंग रेट की ऑटोमेटिक एडजस्टमेंट लोड कंपनसेशन के ऊपर तय करता है। चलिए अब बात करते हैं BMW R 1300 GS में मिलने वाले राइडिंग मोड की, तो बाइक में स्टैंडर्ड Features के तौर पर चार राइडिंग मोड्स मिलते हैं, जो हैं रेन, रोड, इको और एंड्यूरो। इसके अलावा इसमें active cruise control, front collision warning और लेन चेंज वार्निंग के साथ राइडिंग असिस्टेंट जैसे Features भी शामिल हैं। अब बात करते हैं BMW R 1300 GS में मिलने वाले Features की, तो इस बाइक में Features के तौर पर 6.5 inch full colour TFT screen, rider और पैसेंजर्स के लिए seat heating, integrated USB socket के साथ स्मार्टफोन चार्जिंग कंपार्टमेंट के साथ ही extra 12 V onboard power socket, keyless ride के साथ multi function instrument cluster, heated grips, matrix LED headlamp, BMW Motorrad full integral ABS pro जैसे Features भी अवेलेबल हैं। बात करूं इसके Rivals की, तो लॉन्च होने के बाद एडवेंचरर बाइक सेगमेंट में इसका सीधा मुकाबला डुकैटी मल्टीस्ट्राडा V4 और हार्ले डेविडसन पैन अमेरिका जैसी बाइक से होगा। रही बात इसकी कीमत की, तो हालांकि कंपनी की तरफ से इसकी कोई भी आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है, लेकिन जैसे कि हाल फिलहाल मिलने वाली GS 1200 की कीमत बीस लाख इकसठ हजार रुपए से शुरू होती है, तो ऐसे में BMW 1300 GS की कीमत इससे ज्यादा ही होगी। तो गाइज ये थी BMW R 1300 GS के बारे में न्यूज अपडेट। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करें। तो जय हिंद दोस्तों, हैव अ गुड डे।